पूरी दुनिया इस वक्त सुसाइट केसिस को कम करने की कोशिश कर रही है ना जाने कितने लोग हैं जो ये सोचते हैं कि जिन्दकी में सब कुछ खत्म हो चुका है वो डेप्रेशन में चले जाते हैं और मौत को गली लगाना चाते हैं मगर मौत को गली लगाना इतना असान भी नहीं जितना लगता है यही वज़ा है कि मौत के करीब आने के बाद बहुत से लोग इरादा बडल भी देते हैं लोग भूल जाते हैं कि जिन्दगी अन्मोल है इसलिए सुसाइट केसे फूरी दुन्या में बड़ी दिक्कत है लेकिन अगर हम आप से कहें कि एक कंट्री ऐसी भी है जो अपने देश के लोगों को सुसाइट करने की इज्वाज़त दे रही है वो भी ऐसी मौत जिसमें ना कोई दर्द होगा ना कोई परिशानी तो आप क्या कहेंगे नमस्कार मैं प्रिया शिवास्ताफ कटिंग मौप का स्वागत सीनी उस भारत की स्खास रिपोर्ट में जिहां स्विजर लेंड में हुई एक मौत ने दुनिया भर को हिला कर रख दिया है ये पूरा मामला इच्छाम रत्यों से जुड़ा बताया जा रहा है जहां पर 64 साल की अमेरिकी महिला ने विवादों से घीरी सर को कैपसूल का यूज करके अपनी जौन दे दिया इस खाबर ने स्विजर लेंड से लेकर अमारिका तक सभी को हिला कर रख दिया है मामला इस कदर गर्मा गया है कि स्विजर लेंड की सरकार हरकत में आ गई है इच्छाम रत्यों के इस मामले में अब लोगों को गिरफतार किया जा रहा है दरसल भार समेट कई देशों में इच्छाम रत्यों 11 कानूनी है लेकिन स्विजर लेंड में इसकी इजाज़त दी जा रही है देखिए ये रिपोर्ट और जानिये क्या है पूरा मामला और क्या है सरको कैपसूल जिसमें मिलती है सुकून की मौत और क्यों इसे रोका जाना चाहिए मौत का दर्द वो दर्द है जिसका जिक्र भी खौफ नाक होता है ऐसे में किसनी सोचा होगा कि टेकनलोजी ऐसी भी बन सकती है कि मौत में भी दर्द ना हो दरसल स्विजर लेंड में 64 साल की महिला ने सरको सुसाइट पॉर्ट के जरी आत्म हर्ट्या कर लिए रिपॉर्ट के मताबिक अमेरिका की ये महिला सरको पॉर्ट के जरी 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 जरान देने वाली पहली महिला है इस घटा ने हर किसी को हिला दिया सो इस अधिकारियों ने कई लोगों को गिरफतार किया है सबसे पहले आपको बताते हैं किया खेर सरको सुसाइट पॉड क्या है अंग्रेजी के शब्द सरको फैगिस के आधार पर इसे सरको कहा जाता है सरको फैगिस का मतलब पथर का ताबूत होता है जिसका आम तोर पर इस्तमाल मिल्स ग्रीस और रोम के फ्राची लोग शबो को मकबरी में रखने के लिए किया करते थे इसे पेगासस और सुसाइट पॉड के नाम से भी जाना जाता है दिखने में ये किसी आराम करने वाले कैपसूल की तरह होता है जैसा आपने अकसर एयरपोर्ट्स पर लगा देखा होगा इसमें लिक्विड नाइट्रोजन का बॉक्स होता है जिससे निकलने वाली गयास इनसान को धीरे धीरे मार देती है वो भी बिना किसी दर्ट और परिशानी के साल 2019 में पहली बार इस कैपसूल को दुनिया के सामने लाया गया था इसमें डॉक्टर की देखरेक में एक वेक्ति अपना जीवन खत्म कर सकता है यानि कि कानूनी तोर पर इससे इस्तमाल करने की इजाज़त केवाल उन लोगों को है जो मेडिकली जीने के लायक नहीं है और डॉक्टर की देखरेक में उनकी जिंदगे खत्म की जाती है लेकिन इस बार हुई मौत ने सभी को हिला दिया बतारे कि स्विजर लेंड ने 1940 के दशक के बास से ऐसी मौत की इजाज़त दी है सरको सिसाइड पॉड की कुछ खास बाती भी जान दीजे ये मशीन आस्ट्रेलिया के डॉक्टर फिलिप नत्सके ने बनाई है पॉड का यूज करने वालों को पहले कुछ सवालों की जवाब देने पड़ते हैं जैसे की आप कौन है आप कहा है और क्या आप जानते हैं कि आप बटन दबाएंगे तो क्या होगा मशीन मरने से पहले इंसान की आखरी रिकॉर्डिंग भी करती है और अगर कई सवालों के जवाब नहीं दे पाता इंसान तो मशीन रुख जाती है देखा जाए तो ऐसा नहीं है कि इस मशीन को बनाना आम है या इसको यूस करना आम है सरको पॉट को स्विजर लेंड में ही कई तरीके की कानूनी चुनोतियों का सामना करना पड़ रहा है इसने पूरी दुनिया में नातिक चिंताइं पैदा कर दी है खुट स्विजर लेंड में इसके कई तरीकों का विरोध हो रहा है दुनिया भर में इसे लेकर वहस चल रही है कि सरको जैसी मशीन आत्महत्या को भी रोमैंटिक और आम बना सकती है यानि कि इसका दुरुपयोग भी हो सकता है देखा जाए तो सरको सुसाइट पॉड एक पहली बन गया है वहीं ये पूरी दुनिया के लिए परिशानी का सबब भी बन सकता है एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में हर साल तकरीब बन साथ लाख लोग सुसाइट करते हैं विश्व स्वास्ट संगटन यानि की डबलो एचो आत्म हत्या को गंभीर सारजुनिक स्वास्ट समस्या कहता है वहीं सुसाइट को एक मेंटल प्रॉबलम भी माना जाता है इसके बावजूद इस पर ज्यादा बात नहीं की जाती पूरी दुनिया सुसाइट केसिस को रोकना चाती है ऐसे में सरको सुसाइट पॉड एक नहीं काफी बड़ी आफ़त है ऐसे में जरूरी है कि दुनिया को मिलकर इस पर सोचना होगा और इसको ट्रेंड में आने से पहले ही रोकना होगा क्योंकि जिन्दगी अन्मोल है और हार किसी को इसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए फिलाल इस खास रुपोर्ट में इतना ही देश-दुनिया की बाकी खबरों के साथ जोड़े रहने के लिए आप देखते रहिए सी निउस भारत